Madhu Kalash channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं बात कर रही हूँ उड़ान की, बच्चों की उड़ान की। आजकल के बच्चे आज़ादी से अपना निर्णय खुद लेकर अपनी एक अलग दिशा बनाना चाहते हैं और पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चे उनकी बताई हुई दिशा में उड़ें। और मेरा ये मानना है कि बच्चों को बांधना नहीं चाहिए। बच्चे तालाब या नदी नहीं हैं, आजकल के बच्चे पूरा दरिया हैं और वे अपनी दिशा खुद बना सकते हैं। उनके लिए बहुत सारे रास्ते खुले हुए हैं। तो इसी विषय पर मैं एक कविता सुना रही हूँ जो मेरी ही काव्य संग्रह है, आह्वान से ली गई है। कविता का शीर्षक है उड़ान। बांधो मत, इन्हें बहने दो, तालाब नदी नहीं पूरा दरिया है ये। रास्ता मत दिखाओ, उपदेशों से मत सहलाओ, समस्याओं के हल खोजने दो, स्वयं से जूझने दो, अंडों से निकलने दो, आसमान में उड़ने दो, बंद दरवाजे खोलने दो, नई मंजिल की नई उड़ान नए पंखों से भरने दो। पाँव तो निकालने दो, जुराबें बहुत हैं, लेकिन जुराबों में पाँव इन्हें स्वयं डालने दो। पढ़ना सिखाओ, लिखना सिखाओ, किताबें बहुत हैं, लेकिन किताबें इन्हें स्वयं चुनने दो। बांधो मत, इन्हें बहने दो, तालाब नदी नहीं पूरा दरिया है ये। तो ये थी मेरी कविता उड़ान। और मेरी रिक्वेस्ट है पेरेंट्स से कि बच्चों को उड़ान भरने दें, उन्हें आज़ादी दें, उन्हें बांधे नहीं। और सोचें कि तालाब या नदी को बांधा जा सकता है, तालाब को हम बांध सकते हैं, नदी को हम, नदी का हम रास्ता बदल सकते हैं, लेकिन आजकल के बच्चे तो दरिया हैं और हम दरिया को नहीं बांध सकते। तो इन्हें अपनी उड़ान भरने दें, अपनी इच्छाओं को पूरा करने दें, अपने लक्ष्य पर पहुंचने के लिए अपना लक्ष्य स्वयं चुनने दें। इनका अपना चुना हुआ लक्ष्य होगा तो बच्चे खुशी-खुशी अपनी इच्छा से आज़ादी पूर्वक उस लक्ष्य को प्राप्त करने में समर्थ होंगे।